नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। चुनाव नजदीक है और Rahul Gandhi अपने चुनावी घोषणा पत्र को लेकर बुरी तरह से फंस चुके हैं। Congress पार्टी ने युवाओं, महिलाओं, किसान और वंचित वर्ग को न्याय दिलाने का वादा करते हुए 48 पन्नों का घोषणा पत्र जारी किया है। Congress के manifesto को Rahul Gandhi ने क्रांतिकारी करार दिया और कहा है कि ये देश का चेहरा बदल सकता है। बीजेपी कह रही है कि ये चुनावी घोषणा पत्र भारत नहीं पाकिस्तान में चुनाव के लिए ज्यादा फायदेमंद होगा। पीएम मोदी ने भी करारा हमला बोला है। इस घोषणा पत्र को पीएम ने Muslim League की तर्ज पर बनाया हुआ बता दिया। घोषणा पत्र पर चारों तरफ से फंसे Rahul Gandhi ने अब अपनी चुप्पी तोड़ी है और कह रहे हैं कि ये चुनाव समाज को बांटने और जोड़ने वाली दो विचारधाराओं के बीच की लड़ाई है, इसीलिए जनता को देश को जोड़ने और तोड़ने वाली ताकतों की पहचान कर इस बार मतदान करना है। तो Rahul Gandhi का पूरा बयान भी आपको बताएंगे। साथ ही Rahul Gandhi के अमेठी से चुनाव लड़ने को लेकर सस्पेंस आखिर क्यों बना है, उस पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले आप Rahul Gandhi का ये ट्वीट देखिए। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि ये चुनाव दो विचारधाराओं की लड़ाई है। एक तरफ Congress है जिसने हमेशा भारत को जोड़ा और दूसरी तरफ वो है जिन्होंने हमेशा लोगों को बांटने की कोशिश की है। इतिहास गवाह है किसने देश का विभाजन चाहने वाली ताकतों से हाथ मिलाकर उन्हें मजबूत किया और कौन देश की एकता और स्वतंत्रता के लिए लड़ा। कौन भारत छोड़ो आंदोलन के समय अंग्रेजों के साथ खड़ा था जब भारत की जेलें कांग्रेसी नेताओं से भर गई थी, तब कौन देश को बांटने वाली ताकतों के साथ राज्यों में सरकार चला रहा था। राजनीतिक मंचों से झूठ की बौछार करने से इतिहास नहीं बदलता। इस तरह का ट्वीट कर सर Rahul Gandhi किसे संदेश देना चाहते हैं?
सबसे बड़ी बात तो यह है कि Rahul Gandhi ने जो बात कही कि इतिहास को बदला नहीं जा सकता, इतिहास की समझ Rahul Gandhi के पास है। जो लिखा लिखाया दे दिया गया वही Rahul Gandhi ने चाहे तो सोशल मीडिया पर डाल दिया या फिर खुद कहीं रंग मंच पर रैलियों में उसका बखान कर दिया। क्योंकि जो जो बातें Rahul Gandhi ने कही है वो बात तो सच है, लेकिन उल्टा है। तोड़ने वाली राजनीति और जोड़ने वाली राजनीति, ये तो जनता को देखना है। ये Rahul Gandhi ने भी कहा कि तोड़ने और जोड़ने वाली पार्टियों की पहचान करके जनता मतदान करे।
अब दो सवाल उठते हैं। पहले जनता अगर पहचान कर चुकी है या पहचान कर लेगी तो यह साबित हो जाएगा कि Rahul Gandhi की Congress जो है वो तोड़ने वाली पार्टी है, क्योंकि आपने ही कहा था जनता इसकी पहचान करे तो जनता मूर्ख तो है नहीं। आप ये साबित नहीं कर सकते कि अगर जनता ने रिजेक्ट कर दिया आपको, यानी कि पहचान आपकी कर ली कि आप तोड़ने वाली पार्टी रहे हो, देश को तोड़ने वाली ताकतें आपके इर्द गिर्द घूमती रही है, यानी आपको रिजेक्ट कर रहे हैं। जो जोड़ने की बात कर रहा है, हर छोटे छोटे आइलैंड से लेकर राज्यों तक, नॉर्थ ईस्ट के वो राज्य जो हमेशा अलगाववाद की चपेट में रहे, उसको भी जोड़ने की कोशिश की जा रही है। जो जम्मू कश्मीर को आप लोग अभिन्न अंग मानने से पहले ये सोचते थे वहां का अलग संविधान हो, वहां का अलग झंडा हो, तिरंगा लाल चौक पर फहराने के लिए आपकी औकात नहीं थी, उसे भी जोड़ दिया गया, इंटीग्रल पार्ट बना दिया गया। वहां पर अब पाकिस्तान बौखलाया है, विपक्ष बौखलाया है कि कैसे इतना बड़ा काम हो गया। जहां तक तोड़ने की राजनीति की बात है, ये Rahul Gandhi Congress का जिक्र करते हैं 1985 के बाद से अब तक के लिए। अगर मान ले कि ये उसी Congress की परंपरा से आते हैं तो सवाल तो Congress के ऊपर कई उठे थे। सवाल ये भी उठा था कि ये Congress है क्या, Congress को बनाया क्यों गया, Congress के बनाने के पीछे का ब्रिटिश का मकसद क्या था अंग्रेजों का, और फिर उसमें जिन लोगों को इन्वॉल्व किया गया उसके विरोध में कुछ Congress के नेता क्यों गए, Congress का विभाजन क्यों हुआ, ये सारे सवाल अभी तक चलते रहते हैं। एक अंग्रेज अधिकारी एओ ह्यूम, जिसने Congress की स्थापना की और उसका पूरा मकसद जो था वो बिपिन चंद्र पाल ने भी कहा है, सेफ्टी वॉल्व थ्योरी, यानी कि जो हिंदुस्तान के अंदर अंग्रेजों से बगावत की भावना पनप रही है और जो अठारह में रक्त रंजित क्रांति चली, यानी कि प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन, जिसे प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन भी वीर सावरकर ने कहा, जिसे Rahul Gandhi बार-बार क्या बोलते हैं, सावरकर के बारे में जो टिप्पणी करते हैं हम लोग यहां नहीं कर सकते।
जी जी बिल्कुल।
उस वीर सावरकर ने उसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन कहा, लोगों को प्रेरित किया और उसके बाद यानी अठारह और अठारह लगभग 27-28 साल, 28 साल के अंदर भी ब्रिटेन की जो चूल्हे हिल रही थी ब्रिटिश हुकूमत की, उसे एक अंग्रेज अधिकारी ने वहीं पर अंग्रेजों को ही बताया कि हमें एक ऐसे संगठन की जरूरत है जो कि ये विद्रोह होने वाला है, उससे पहले उसे शांत कर दे, छोटे-छोटे फायदे देकर। यानी कि सामान्य व्यक्ति भी इस बात को समझता है कि अगर उसके अंदर बड़ी कोई भावना उभान ले रही है तो उसको थोड़े फायदा दे दो, उससे वो कुछ समय के लिए संतुष्ट हो जाएगा। यही भावना थी। सेफ्टी वॉल्व थ्योरी भी उस समय के Congress के नेता ही दिए थे। जब ये Congress नकारा नका निकम्मापन दिखाने लगी, धीरे धीरे अंग्रेजों की गुलामी करने लगी, इसके सुरेंद्रनाथ बनर्जी जैसे नेता जो कि रेल के एक पूरे बॉगी को बुक करवा के जाते थे, उस समय भी Congress वकीलों की ही फौज थी। जब लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और बाल गंगाधर तिलक जैसे गरम दल के नेताओं ने Congress के खिलाफ विद्रोह किया, अलग प्रेशर ग्रुप बनाया, दबाव बनाया, तो उस समय भी Congress वही थी। लेकिन चलो ये नहीं कहा जा सकता कि स्वतंत्रता आंदोलन में Congress की भूमिका जीरो है। जिस तरह के दूसरे संगठन की है उसी तरह से Congress की है। और ये जो ख्वाब पाले हुए हैं और लोगों को ये वामपंथी इतिहासकारों ने, कांग्रेसी दलालों ने दिग्भ्रमित किया है कि Congress के कारण ही, गांधी के Congress के कारण ही आजादी मिली है, ये भ्रम अब धीरे-धीरे टूट रहा है, क्योंकि जो न्यू पॉलिसी चल रहे हैं, एजुकेशन पॉलिसी चल रहे हैं और जो इतिहास को सही मायने में पेश करने वाले लोग सामने आए हैं, बता दिया है कि ये ज्वाइंट एफर्ट था और उसमें सबसे कम भूमिका Congress की थी उस समय आजादी के लिए। इससे ज्यादा बड़ी भूमिका थी क्रांतिकारियों की, जिसने अंग्रेज ब्रिटिश गवर्नमेंट को प्रेशराइज किया। उसमें दूसरी बड़ी भूमिका उन संगठनों की थी जिसने ये धमकी दी कि अब हम ऐसे रुकने वाले नहीं हैं, हमारे जितने भी आर्मी में भारतीय हैं वो भी विद्रोह करेंगे, जिसे नौसेना विद्रोह कहा जाता है। और उस नौसेना विद्रोह में ये नेहरू और गांधी, ये दोनों ने विरोध किया था कि स्वतंत्र भारत में भी हमें इसी सेना की जरूरत पड़ेगी, सेना में डिसिप्लिन चाहिए, नौसेना विद्रोह गलत है। ये किसने कहा था? इसी Congress के लोगों ने कहा था। और उसी नौसेना विद्रोह की बदौलत आगे जो रिपोर्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट को गई, अमेरिका का दबाव आया कि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा है, भारत जैसे देश अगर चला गया दूसरे खेमे में तो फिर समस्याएं पैदा हो जाएगी, सब आजादी दो। ये कई भूमिकाएं थी जिसमें ब्रिटिश अधिकारियों ने देखा कि नौसेना के अधिकारी, नौसैनिक ये वर्दी पहनकर आंदोलन में जुटे हैं, यानी कि भारत में अगर 15 से 20 परसेंट अंग्रेज सैनिक थे तो 85 परसेंट तो भारतीय सेना थी और वो उसके घरों में घुस घुस कर मारती। इसलिए इन लोगों ने शांतिपूर्ण तरीके से क्या दिया, ट्रांसफर ऑफ पावर।
ये नेहरू को प्रधानमंत्री, अंतरिम प्रधानमंत्री नहीं बनाया गया, बल्कि नेहरू को बनाया गया इस शक्ति के ट्रांसफर का, स्थानांतरण का केंद्र, हस्तांतरित किया गया, आजाद नहीं किया गया। ये डोमिनियन स्टेटस की मांग कर रहे थे, डोमिनियन स्टेटस दिया। और ये आज Rahul Gandhi कहेगा कि 1947 के बाद भी Congress जोड़ने की राजनीति की है। पाकिस्तान के विभाजन में भारतीय जनता पार्टी का हाथ है। मान लेते हैं भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दो, ये बाद में बनी, लेकिन इससे पहले इनकी जो पार्टी थी जनसंघ, उनकी भूमिका है। जनसंघ, आरएसएस के लोग सड़कों पर हर जगह पर जा जाकर ये बता रहे थे देश का विभाजन नहीं होना चाहिए। मान लेते हैं महात्मा गांधी तक भी इसका विरोध कर रहे थे, लेकिन अंदर खाने से खिचड़ी क्या पक रही थी। नेहरू प्रधानमंत्री बनने के लिए इतना तड़प रहा था कि विभाजन को स्वीकार कर लिया। गांधी कुछ नहीं कर पाए, मजबूर थे। उसी तरीके से जैसे आज सोनिया गांधी Rahul Gandhi के सामने मजबूर है, जैसे इंदिरा गांधी संजय गांधी के सामने मजबूर थी, आपातकाल लगाने के लिए संजय गांधी की इनिशिएटिव थी। ये पूरा का पूरा खानदान ये झूठे लब्बारों का है और Rahul Gandhi उसी की उपज है जो देश को तोड़ने की राजनीति करने वाली Congress पार्टी को कह रहा है कि देश की जोड़ने की राजनीति हम लोगों ने की। कौन से देश को जोड़े? पाकिस्तान बनने के बाद भी जो जम्मू कश्मीर का पूरा क्षेत्र ये पीओके कहला रहा है, ये तुम्हारी then है। आज जो पूरा का पूरा सियाचिन का क्षेत्र, जिसमें लगभग बत्तीस हजार किलोमीटर का क्षेत्र, वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र, ये चीन के हवाले है, ये Congress ने किया। नॉर्थ ईस्ट में विवाद पैदा हुआ है, ये Congress ने किया। तिब्बत को जो बफर स्टेट होना चाहिए था उसे चीन के हवाले कर दिए, ये Congress ने किया, नेहरू ने किया। ये Congress ने पूरे देश को तोड़ा है, कभी जोड़ने की कोशिश नहीं की। ये जो द्रविड़ियन आंदोलन चला दक्षिण भारत में, वहां अलगाववाद की भावना आई, ये Congress ने किया। तो ये लोग तोड़ने वाले लोग हैं। अब जब जोड़ने वाले लोग आ गए तो इसकी बौखलाहट बढ़ गई है।
जी।
और Rahul Gandhi इतिहास एक बार फिर से पढ़ ले, ऐसे इतिहास फिर से क्या पढ़ेगा, पहले भी नहीं पढ़ा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बातें ये कर रहा है क्यों? क्योंकि PMModi ने कह दिया कि ये Muslim League की छाप दिखती है, छाप तो दिखती है।
बिल्कुल दिखती है।
आप हर वर्ग को एक दूसरे से लड़ाने वाली पॉलिसी ला रहे हो, जिसकी हिस्सेदारी जितनी है, जिसकी जनसंख्या उसका हक है, आर्थिक सर्वेक्षण करवाएंगे, संपत्तियों का सर्वेक्षण करवाएंगे, गरीबों को अमीरों से लड़वाएंगे, सब तलवार बंदूक लेकर सड़कों पर उतर जाओ, पूरी व्यवस्था को चौपट कर देंगे। ये देश को तोड़ने वाली राजनीति ही तो है कि टुकड़े टुकड़े में विभाजित हो जाए। कल हो के स्टेट गवर्नमेंट, जैसे अभी भी मांग होती है, इसी की पार्टी का डिप्टी सीएम है डीके शिव कुमार और उसका भाई डीके सुरेश ने क्या कहा कर्नाटक में कि हमारे संसाधनों का उपयोग उत्तर भारत में किया जाता है, हमें अलग राज्य, अलग देश बनाना चाहिए, मांग करनी चाहिए। ये फेडरल सिस्टम के खिलाफ बात करता है Rahul Gandhi. तो ये देश को तोड़ने वाली ताकतें हैं। PMModi ने जब आईना दिखा दिया तो उसके बाद इसकी बौखलाहट सामने आ रही
बिल्कुल, Congress पार्टी ने तो शुरू से ही देश तोड़ने की कोशिश की और Rahul Gandhi उसी को बढ़ावा दे रहे हैं। लेकिन एक सवाल मेरा आपसे और है, Rahul Gandhi के अमेठी से चुनाव लड़ने को लेकर इतना सस्पेंस क्यों बना हुआ है? क्या चल रहा है Congress पार्टी?
क्योंकि बेटा बेटी दामाद और उनके ऊपर बैठी हुई सोनिया गांधी, ये दस जनपद के अंदर आजकल ऐसा माहौल हो चुका है कि सोनिया गांधी के सामने ये लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। Rahul Gandhi हार का ठीकरा अपने सर नहीं लेना चाहता है। पार्टी के ऊपर से दबाव है कि अमेठी से आप चुनाव लड़ो, रणनीति हम बना लेंगे। रणनीति क्या है? 26 अप्रैल को वायनाड में चुनाव खत्म हो जाएगा और पांचवें चरण में है अमेठी में चुनाव। तीन मई के बाद वहां नॉमिनेशन शुरू होगा, यानी कि 26 अप्रैल के बाद आप डिसाइड करो, लेकिन दूसरे को मत दो। अब Rahul Gandhi चाहता है कि एक सुरक्षित क्षेत्र तो हमारे पास है, लेकिन वो भी अब सुरक्षित नहीं रहा। वायनाड में स्थितियां बदल चुकी है, सुरेंद्रन आ चुके हैं भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से, और दूसरे तरफ से एनी रजा भी मैदान में है। Rahul Gandhi के लिए परिस्थितियां ऐसी हो गई है कि तुम यहां पर बैठकर जो बोल रहे हो Muslim League के खिलाफ, और वहां Muslim League के सपोर्ट से ही तुम चुनाव जीतते हो। इंडियन यूनियन Muslim League तुम्हारा पार्टनर है और नॉर्थ इंडिया में आके यहां पर हंगामा कर रहे हो, हम Muslim League के समर्थन वाले लोग नहीं हैं, तो Muslim League क्यों सपोर्ट करे तुम्हें? झंडे नहीं लगाए गए इसके रोड शो में, क्योंकि पिछली बार जब हरे हरे झंडे दिखे थे तो भारतीय जनता पार्टी ने सवाल उठा दिया था कि हिंदुस्तान का क्षेत्र है या पाकिस्तान का है, यहां पर तो सारे चांद सितारे वाले हरे झंडे दिख रहे हैं। तो इस बार झंडा ही नहीं लगाया, न Congress का न Muslim League का, जब रोड शो कर रहा था तो। तो इस बार वो वहां से भी गिरा है, लेकिन अभी भी संभावना इस बात की ज्यादा है कि वायनाड से जीत ज्यादा आसान है, अमेठी से नामुमकिन है। तो इसीलिए अब दीपक सिंह का नाम सामने ला रहा है कि ये एमएलसी है, इसको चुनाव लड़वा दो। यहां तक कि रॉबर्ट वाड्रा भी पहले कह चुका है कि हमको चुनाव लड़ने का मौका मिलना चाहिए अमेठी से। अब एक नाम और आ रहा है, वरुण गांधी का भी जोड़ रहा है कि वरुण गांधी को इंपोर्ट कर लो। टिकट तो भारतीय जनता पार्टी ने दिया नहीं, पीलीभीत से वहां उम्मीदवार बनाया नहीं, तो वरुण गांधी, चूंकि ये सीट भी संजय गांधी की थी, संजय गांधी के बाद राजीव गांधी, सोनिया गांधी, अब ये Rahul Gandhi आए, तो वरुण गांधी को वहां पर लाया जाए, लेकिन वरुण गांधी को Rahul Gandhi लाना नहीं चाहता है। ये स्ट्रेटजी चल रही है, जबकि वरुण गांधी की बात Congress के दूसरे नेताओं ने किया, गांधी नेहरू परिवार वाले ये लोग नहीं करेंगे, ये तो चाहते ही नहीं है वरुण गांधी को कैसे टच करने देंगे। मेनका गांधी भारतीय जनता पार्टी में है, और ऐसे भी Rahul Gandhi को यूथ फोबिया है, अगर कोई युवा चेहरा उनके इर्द गिर्द रहता है, उनके अंदर खलबलाहट होती है, इसलिए सारे युवाओं को बाहर कर देता है कि डर ऐसा पैदा हो जाता है, ये हमसे आगे न बढ़ जाए, हमसे अच्छी बातें न बोल दे, लोग ज़्यादा पसंद न करने लगे। ये डर के माहौल में जीता है। इसलिए वहां पर जो सिचुएशन चल रही है उसमें रायबरेली के लिए प्रियंका वाड्रा ने हाँ कर दिया, लेकिन मजबूरी है कि अगर रायबरेली के लिए प्रियंका वाड्रा को बता देंगे, कैंडिडेट घोषित कर देंगे, तो अमेठी के लिए आपको किसी न किसी को करना पड़ेगा। फिर सवाल उठेगा कि रायबरेली में हो गया, अमेठी में क्यों नहीं? तो ये Rahul Gandhi भगोड़ा बन चुका है, भागते भागते अब कहां जाएगा पता नहीं। इसीलिए इस स्वभाव के कारण कंफ्यूजन है। दस जनपद पर भिड़ंत हो रही है, हंगामा हो रहा है। और ये जो नेहरू खानदान की परंपरा है कि एक से ज्यादा संतान हुआ नहीं, लड़ मरोगे,
लेकिन ये तो वो वाली बात हुई कि ना हम खुद लड़ेंगे ना दूसरों को लड़ने देंगे, ऐसे में तो गांधी परिवार का अस्तित्व ही अमेठी से खत्म हो जाएगा।
ऐसे तो खत्म ही है, अमेठी से तो अब जीतने वाला नहीं है गांधी परिवार। लेकिन समस्या है गांधी परिवार के अस्तित्व राजनीति में। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या गांधी नेहरू खानदान का अस्तित्व राजनीति में रहेगा? नहीं रहेगा। सोनिया गांधी खत्म हो गई है, वो राज्यसभा से कुछ दिन रहेगी, उसके बाद राहुल प्रियंका को आगे आने नहीं देगा। प्रियंका और राहुल दोनों का राजनीतिक करियर खत्म होगा, गांधी परिवार से हिंदुस्तान को मुक्ति मिलेगी और Congress को भी मुक्ति मिल जाएगी।
जी, कहीं ये गांधी परिवार का आखिरी चुनाव ना हो।
बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi को भी समझ में आ गया है कि इस बार उनका चुनाव जीतना बड़ा मुश्किल है। दो दो बार यात्रा भी निकाल चुके हैं, पर जनता Rahul Gandhi को पसंद नहीं कर रही है। हार की बौखलाहट अब साफ Rahul Gandhi के चेहरे पर नजर आ रही है और यही वजह है कि पार्टी में भी फूट है और परेशान Rahul Gandhi ऊट पटांग बयानबाजी कर रहे हैं, देश को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।